कि नमस्कार अस्सलाम अलेकुम कैसे हैं दोस्तों मैं डॉक्टर अलीफ मलिक एक बार फिर से आप सबका अपने युट्यूब चैनल पर हाल्दिक स्वागत इस्तिक्बाल करता हूं और आपके अच्छे स्वास्त की काड़ना करता हूं कैसे हैं दोस्तों मुझे उमीद है कि आ दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं मैं आपके लिए स्वास्त संबंदित वीडियो बनाता हूं जिने आप लोग देखते हैं आज इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हैं हम बात करेंगे कि प्रोब्लम में हमें कैसी डाइट रखनी चाहिए हमें क्या खाना चाहिए और क्या नही खाना चाहिए तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तों हम इस सच को नहीं उटवा सकते कि खानपान बिमारियों को दूर करने के लिए और सिहत सुदाने के लिए कितना ज़्यादा जरूरी है जाने कम और कौन सी बिमारी आपको अपना सिगार बना ले इसके लिए आपको अपने स्वास्त पर ध्यान देना और अपनी जो इम्मूनिटी है उसको बढ़ाना बिहस्ज़र होगी है दोस्तों फिशर को जल्दी ही करने के लिए आपको अपनी डाइट में हाई फाइबर लेना है आपको अपने हार में कम से कम एक दिन में 30 गिराम फाइबर लेना ही लेना है इससे क्या होता है दोस्तो जो फाइबर होता है वो कबज नहीं होने लेता है और जो फिशर की प्रोब्लम है उसका जो मूल कारण है वो कबज है जब हमें कबज नहीं होगा तो हमारा फिशर जल्दी हील होगा इसके अलावा दूसरा है दोस्तों साइटरस फूड में केलोरी और फाइबर की मातरा काफी जादा होती है इसके अलावा इसमें एंटी ओक्षिडेंट भी पाई जाते हैं जो फिशल की वज़े से होने वाली जो एनल स्वेलिंग है उसको दूर करने में काफी सहयक होते हैं इसके अलावा दोस्तों आपको अपनी डाइट में लेकिड पदात लेने की जरूरत है आपको इसके लिए दिन में कम से कम आठ से दस गलास पाने पिना चाहिए इसके अलावा फ्लो का जूस चार्च वेजटेबल सूप का निमेत रूप से सेवन करना चाहिए यानि कि आप आपको अपनी बोडी को हाइड़ेट रखना है आपको अपनी बोडी को डियाड़ेट नहीं होने देना है इसके अलावा दोस्तों हरे पत्तदार वाली सब्जी दोस्तों हरे पत्तदार वाली सब्जी फिशर के लिए काफी लाबदायक होती है इसमें काफी तरीके के पोश इसके अलावा जो तर्बूज होता है तर्बूज में काफी मात्रा में पानी पाये जाता है जिसकी वज़े से उसको लेने से हमारी बोड़ी है वो hydrate रहती है और हमें कबज के शिकायत नाके बराबर होती है दोस्तो फिशर का मूल गारन है वो कबज है जब हमें कबज नहीं होगा तो जो हमारा फिशर है वो जल्दी हील होगा दोस्तों ये सब जो आहार हैं वो फिशर के परिशानी को जल्दी हील करने में काफी मददगार साबित होते हैं लेकिन अगर आप फिशर के दोरान मसालेदार खाना, फास्ट फूड, जंक फूड, मास, चाए, सिगरेट, अलकोहल या फिर ज़्यादा तेज मिर्श मसाले वाली चीज़े ज़्यादा बहार का खाना मैदा की बनी चीज़े ज़्यादा खाएंगे तो फिशर ठीक होने की मुझे आसा है कि मेरे द्वारा दे गए जानकारी आपको पसंद आई होगी, अगर आपकी कोई कंप्लेन है, आपकी कोई क्वेरी है, तो नीचे दिये गए कमेंट सेक्शन में आप हमें हमसे कमेंट करके पूछ भी सकते हैं, जाने से पहले दोस्तों, अगर आपने अभी त